हम बात कर रहे हैं GOLDIAM इंटरनेशनल की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक में 4% के ऊपर की गिरावट के साथ स्टॉक इस वक्त 314 रुपये पर फिलहाल हमको ट्रेड करता नज़र आ रहा है। ट्रेंड की बात करें तो ट्रेंड पॉजिटिव है GOLDIAM का। हम देख सकते हैं लगातार तेज़ी के बाद ऊपर की ओर ही सस्टेन होता नज़र आ रहा है। गिरावट आई थी, बाउंस बैक किया था। बाउंस बैक के साथ अगर इस हाई को जहां से दो दफ़ा रिजेक्शन लिया 400 का लेवल, इस लेवल को ब्रेकआउट कर जाता तो अपसाइड में अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिलता। लेकिन देख सकते हैं 380 के ऊपर स्टॉक सस्टेन नहीं हुआ और हमने डिस्कस भी किया था कि 380 के ऊपर स्टॉक सस्टेन होता है तो फिर 400 का लेवल ब्रेकआउट दिखा सकता है, इसके ब्रेकआउट के चांस बनेंगे। लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया, उसके बाद लगातार सेलिंग देखने के लिए मिल रही है। तो इससे पहले जहां से सपोर्ट लेकर बाउंस बैक किया था GOLDIAM ने 300 नीचे की ओर मेजर सपोर्ट है, इसी के आसपास से खेल पलट सकता है, इसके हाईली चांस बन रहे। लेकिन अगर ब्रेकडाउन कर गया तो फिर 280 से लेके 260 तक का भी फॉल GOLDIAM दिखा सकता है, फिर यहाँ तक की भी गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। तो आप अगर स्टॉक में जंप आता है, स्टॉक बाउंस बैक करता है, तो वैसी कंडीशन में 320 इमीडिएट target है। इस लेवल को ब्रेकआउट कर गया तो 340 के लेवल पर मेजर रेजिस्टेंस फेस करेगा। और जब तक आप 340 के लेवल को, आप याद रखिए, जब तक 340 के लेवल को ब्रेकआउट करके इसके ऊपर सस्टेन नहीं होता तब तक बड़ा मोमेंटम और लगातार रिकवरी नज़र आना मुश्किल है। तो लगातार अपसाइड के लिए 340 के लेवल का ब्रेकआउट होना इम्पोर्टेंट रहेगा। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं दे रहे।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।